अस्सलाम वालेकुम जी। So in this lesson we are going to learn more about composites और मज़ीद ऑप्शंस को देखते हैं। uh, तो यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहले हम इस इमेज को बेहतर तरीके से क्रॉप करें और इसके बाद इसको इस इमेज में ला के प्लेस करते हैं। सो क्रॉपिंग के लिए इट्स वेरी ईजी कि हम लोग यहाँ पर क्विक सिलेक्शन टूल का इस्तेमाल करते हैं, लेयर्स में जाते हैं, इसको रीसाइज़ कर लेते हैं। ठीक है जी, एक दफ़ा डीसेलेक्ट कर लेते हैं हर चीज़ को। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, बैकग्राउंड को रिमूव करेंगे और उसके बाद उसको इन्वर्स कर लेंगे। ठीक है जी, तो यहाँ पे इसका साइज़ स्मॉल कर लेते हैं। हमने क्लिक किया और उसने हमारे पिक्सल्स की सिलेक्शन कर ली है। तो बिल्कुल अगर हम यहाँ पर देखें तो इस जगह पे हम लोग लेसो टूल का इस्तेमाल कर लेते हैं। सो मैं अपने कीबोर्ड से शिफ्ट प्रेस कर रहा हूँ और इन पिक्सल्स को इस सिलेक्शन में शामिल कर रहा हूँ। ठीक है जी, ये हमारी सिलेक्शन हो गई। इसके बाद मैं इस सिलेक्शन को राइट क्लिक करके इन्वर्स कर लेता हूँ और इन्वर्स करने के बाद हम लोग सेलेक्ट में जाते हैं और यहाँ से जाके थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं, अपने सिलेक्शन को थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, एक से दो पिक्सल्स इसको इनसाइड मूव करते हैं। फॉर एग्जांपल इसको दो पिक्सल्स करके देखते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट्स हैं। ठीक है जी, सो इसको अंडू करते हैं और दोबारा सेलेक्ट में जाके इसको कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और एक पिक्सल अप्लाई करते हैं। ठीक है जी, इसके बाद मैं यहाँ से लेयर मास्क अप्लाई कर रहा हूँ और this is the result we have. इसके कॉर्नर्स देख लेते हैं दैट हाउ दे लुक। इसको मैं अंडू कर रहा हूँ और एक और मॉडिफिकेशन करते हैं यहाँ से, थोड़ा सा फेदर अप्लाई कर देते हैं अराउंड वन पिक्सल्स और इसके बाद दोबारा इसको लेयर मास्क अप्लाई करते हैं। अब इसके रिजल्ट्स को देखते हैं। अगर हम इस फाइल को यहाँ से जाके सेव करें तो I I think we will get better results.
इसको यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं। इसके बाद मैं इसको कमेंट कर रहा हूँ और हमारे पास कुछ ये रिजल्ट्स हैं, ठीक है जी। इसके बाद इस पे मुख्तलिफ़ और चीज़ें अप्लाई की जा सकती हैं। तो एडजस्टमेंट लेयर्स को अभी तक हमने नहीं देखा, तो यहाँ पे लाइट्स को मैच करने के लिए, शेडोज़ अप्लाई करने के लिए कुछ एडजस्टमेंट लेयर्स की हेल्प लेते हैं। तो एडजस्टमेंट लेयर्स के लिए यहाँ पे अगर आप बॉटम पे देखें तो मैंने इस लेयर को सेलेक्ट किया हुआ है और इसके बाद मैं इस आइकॉन पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको मल्टीपल कुछ एडजस्टमेंट लेयर्स नज़र आएंगी। So what do you want to change for this specific layer. अगर हम इसकी वाइब्रेंसी को थोड़ा सा चेंज करें तो मैं वाइब्रेंस पे क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। लेयर्स में जाते हैं और यहाँ से जाके मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और ये आपको एक सिंबल नज़र आ रहा है। अगर मैं इस सिंबल पे क्लिक करूँ तो अब मैं जो भी चेंजिंग्स करूँगा वो सिर्फ इस लेयर पे अप्लाई होगी, क्योंकि हमने इस वाइब्रेंस को क्लिप कर दिया है इस जो इसके बिल्कुल बॉटम पे लेयर है। तो मैं इस पर दोबारा से डबल क्लिक कर रहा हूँ और इसकी वाइब्रेंसी को थोड़ा सा चेंज करके देखते हैं। तो वाइब्रेंस हमने अप्लाई कर दी। इसके बाद हम इसके टेम्परेचर को थोड़ा सा चेंज करेंगे इमेज के। तो मैं दोबारा से एडजस्टमेंट लेयर्स में जा रहा हूँ और यहाँ से जाके हम एक ऑप्शन ट्राई करेंगे, दैट इज़ फ़ोटो फिल्टर। और यहाँ पे हम थोड़े से वार्म कलर्स को अप्लाई करेंगे, ठीक है। वार्म फिल्टर है, इसकी डेंसिटी को चेंज करके देखते हैं, क्योंकि अगर बैकग्राउंड को देखें तो यहाँ पे आपको वार्म इफेक्ट मिल रहा है, ऑरेंज इफेक्ट आपको नज़र आ रहा है। सो हमारी कोशिश होगी कि हम जो कंपोजिट्स इसमें मूव कर रहे हैं वो भी थोड़े से वार्म कलर्स को फॉलो करें, ठीक है। तो कुछ इस तरह से हम लोग इन वार्म कलर्स को अप्लाई कर सकते हैं इस इमेज के ऊपर। So the most important thing, जब भी आप कंपोजिट्स बनाने जाएं सबसे पहले ये देखें कि पर्सपेक्टिव दोनों के सेम होने चाहिए, होराइजन लाइन जो आई लेवल है वो सेम हो। uh, उसके बाद लाइट्स बड़ी इंपॉर्टेंट है कि uh, बहुत ज़्यादा काम ना करना पड़े लाइट्स के ऊपर, uh, अगर थोड़ा बहुत डिफरेंस हो तो उसको एडजस्ट किया जा सकता है। अगर यहाँ पे बॉटम पे हम थोड़ा सा शेडो भी ऐड कर दें तो थोड़ा सा मज़ीद रियलिस्टिक इफ़ेक्ट आ सकता है। तो मैं दोबारा से एक नई लेयर क्रिएट कर रहा हूँ, इसको हम लोग क्लिप नहीं कर रहे। दोबारा से ब्रश लेते हैं, इसको ब्लैक ही रखते हैं और इसको मूव कर लेते हैं इस इमेज की बैक साइड पे, ठीक है। और यहाँ पे कोशिश करते हैं थोड़ा सा शेडो क्रिएट करने की।
ठीक है जी, तो आप मज़ीद बेहतर शेडोज़ क्रिएट कर सकते हैं to make this image a more realistic one. तो इसी तरह से मज़ीद इस इमेज के साथ प्ले किया जा सकता है। अ, मकसद आपको कंपोजिट्स के बारे में समझाना है कि that how composites are actually created. So see you in the next lesson. Thank you so much.